तो दोस्तों टी प्लस टू और टी प्लस वन का जो कश्मकश था एफ पी आईज और SEBI के बीच में, वो अभी भी ख़त्म नहीं हुआ है। अभी भी एफ पी आईज अलग अलग इंडिसेस या अलग अलग फॉरम्स के थ्रू ओपन लेटर्स लिख रहे हैं SEBI को कि हमारी कंसल्टेशन ज़रूर ले लीजिएगा इम्प्लीमेंटेशन से पहले। लेकिन SEBI एज यूजुअल सुनने की सिचुएशन में नहीं है, सुन नहीं रहा है और उस open letter के लिए भी कोई जवाब नहीं दिया है। उन्होंने पहले भी एक तरीके से कहा था कि ये retail traders के लिए अच्छा है, जो कि एक्चुअल में है, this is truth कि this is a good move for retail traders, but at the same time institutional और foreign investors के लिए इतना कम टाइम दिया है। उन्होंने भी कहा है कि हम भी ओके हैं इस रूल से, रूल में प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन टाइम आपने बहुत कम दिया है। इस चीज़ को अपने आप को ढालने के लिए हमें थोड़ा टाइम और चाहिए और टाइम ही ये मांग रहे हैं। किस तरीके से open letter में क्या लिखा है और कौन-कौन सी parties इसमें एसोसिएटेड हैं और SEBI का इस पर क्या एक तरीके से टेक है, कहना है, ये सब कुछ इस वीडियो में देखने की कोशिश करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, तीन global associations, Asian Securities Industry and Financial Markets Association, इसको A S I F M A भी कहते हैं, traders forum of Hong Kong और यूके बेस्ड का एक इन्वेस्टमेंट एसोसिएशन, इन तीनों ने मिलके, मतलब एक तरीके से आप देखिए पूरा का पूरा Asia, then you have Hong Kong market, then you have London market, इन सबने मिलके एफ पी आईज के थ्रू एक तरीके से open letter लिखा है। Open letter का मतलब खुले में ओपनली बताया है कि प्लीज़ आप हमारी कंसल्टेशन लीजिए, हमसे बात कीजिए। अ, अजय त्यागी जी को, SEBI के जो चेयरमैन हैं, उनको ये लेटर लिखा गया है और ये कहा गया है कि जो आप टी प्लस टू लेके आ रहे हैं, जो मतलब टी प्लस टू की जगह टी प्लस वन लेके आ रहे हैं, उसको थोड़ा रोक दीजिए, थोड़ा सा पोस्टपोन कर दीजिए, थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए, क्योंकि हमें इस चीज़ को खुद को ढालने के लिए थोड़ा सा समय चाहिए। अब देखिए, Indian Investors जब शेयर बाय करते हैं तो उसको दो दिन में डिलीवरी मिलती है या दो दिन में पैसे मिलते हैं, सेटलमेंट दो दिन के बाद होती है। इस रूल के आने के कारण फ़ायदा तो ज़रूर है, सर्टेन लेवल पे ये ज़रूर देखा जा सकता है कि किस तरीके से जल्दी लिक्विडिटी आएगी, जल्दी पैसा वापस मिलेगा, शेयर्स भी अब डीमैट अकाउंट में जल्दी से सेटल होंगे। तो सर्टेन लेवल पे it is a very welcome move for a retail trader and investor. लेकिन एक तरीके से FPI कंप्लेन कह रहा है कि इन सारी की सारी सिचुएशंस में हमसे पूछा भी नहीं गया, हमारे बारे में फैसला लिया जा रहा है और हमसे पूछा नहीं गया। थोड़ा ध्यान आया आपको रिटेल ट्रेडिंग के लिए margin rule में ऐसा ही किया गया था जब Indian associations and forums को पूछा नहीं गया था, Indian traders से भी कोई फीडबैक या सर्वे नहीं लिया गया था और बोल दिया गया था कि retail traders के लिए ये मूव बेहतरीन है। यही चीज़ इस बार भी कही जा रही है। अब A S I F M A जो कि Asian Securities and Financial Markets की, अम, एक तरीके से एसोसिएशन है, उन्होंने कहा है कि यूएस मार्केट से सीख लीजिए। यूएस की S S C Securities and Exchange Commission ने हमें दो साल दिए थे, टू इयर्स, जो वो टी प्लस थ्री की जगह टी प्लस टू में मूव हो रहे थे। आपने दिए हैं चार महीने। चार महीने में किस तरीके से जो ग्लोबल एक्सचेंज सिस्टम्स होते हैं, टाइम डिफरेंस होता है, ये सब कुछ किस तरीके से आप टैकल करने की एक्सपेक्टेशन हमसे रख सकते हैं। लेकिन SEBI बिल्कुल बज नहीं कर रहा है T+1 rule को लेके। उसका कहना है कि देखिए हज़ारों लाखों रिटेल traders के सिक्योरिटी का मामला है और उनके लिए जल्दी लिक्विडिटी मार्केट में आएगी, इट्स गुड फॉर देम। तो but at the same time F P Is also do matter in the situation. F P Is करीब करीब 655 बिलियन डॉलर्स मार्केट में लेके आते हैं, इन्वेस्टमेंट्स लेके आते हैं, और ये 20% है Indian का, इंडिया का मार्केट कैपिटलाइजेशन का। तो एक तरीके से अच्छा खासा नंबर है, मतलब पांचवा हिस्सा है जिसमें कि FPI का पैसा खुद का लगा हुआ है। वहीं पे इंटरनेशनल फॉरेन एजेंसीज ने ये भी कहा है कि ये मूव देखिए हमें तो नुकसान देगा ही, बट आपके जो कम्युनिटी है, इकोसिस्टम है जिसमें ब्रोकर्स आते हैं, उनको भी दिक्कत हो सकती है। कैसे? ऐसा इसलिए कि अगर ट्रेड फेल हो जाती है, बहुत बार ये होने के चांसेस हैं कि ट्रेड फेल हो जाए, सेटल नहीं हो सही टाइम पे। अगर ट्रेड फेल होती है तो लोकल जो ब्रोकर है कई बार फेल्ड ट्रेड के कारण उसको खुद नुकसान हो सकता है। सिंस ब्रोकर जो इंडिया के ब्रोकर्स हैं, काफ़ी ब्रोकर्स ज़्यादातर लेवल पे कम कैपिटलाइजेशन के साथ, मतलब कम पैसे के साथ, अपने कम खुद की मार्केट वैल्यू के साथ पैसा मार्केट में लेके आते हैं, तो एक सिस्टमेटिक रिस्क बढ़ता है जिससे कि ब्रोकर्स डिफ़ॉल्ट कर सकते हैं। देखिए अभी गुगली है या सच्चाई बाकी पता नहीं, लेकिन ये एफ पी आईज़ ने ज़रूर बताया है इन एसोसिएशंस के थ्रू कि ब्रोकर्स और बाकी की जो छोटी मोटी एंटिटीज़ हैं सर्टेन लेवल पे जब पैसे की बात आएगी तो संभालना मुश्किल हो सकता है, जबकि मार्केट में ऑर्डर्स फेल होंगे। फाइनली इन्होंने ये भी एग्जांपल दिया कि आप ताइवान से सीख लीजिए। ताइवान चाइना जब T+2 से T+1 मूव हुआ, काफ़ी साल हो गए हैं, 10-12 साल हुए हैं मूव हुए, तो एशियन मार्केट चाइना ने क्या किया था कि कुछ ही स्टॉक्स पे T+1 की सेटलमेंट लगाई थी, पूरी मार्केट पे ऐसा नहीं किया, स्पेसिफिक स्टॉक्स पे ऐसा किया गया था। अब T+1 का दोस्तों मतलब ये बन जाता है कि सिंस इंडिया ऑलरेडी 8 से 16 घंटे आगे है यूरोपियन एंड यूएस मार्केट से, तो एक तरीके से ये टी ही रह जाता है, उसी दिन ही सेटलमेंट करनी होगी। अभी थोड़ा सा समय मिलता है T+2 में, इनके पास टाइम होता है, बहुत सारी चीज़ें करनी होती है खैर इनको, जिसमें कि आप ट्रेड प्लेस करते हैं, then you had funds in place, then trade settle होती है, तो इसमें कुछ समय ज़रूर लगता है, कुछ घंटों का शायद काम नहीं है, लेकिन होपफुली इंटरनल सिस्टम्स में थोड़ी बहुत मैनिपुलेशन करके ये ठीक कर पाएँ। जब इनको फोर्सफुली करना पड़ेगा तो शायद करेंगे। तो अभी के लिए दोस्तों ये है सिचुएशन जहाँ पे एफ पी आईज थोड़े से परेशान है, retail traders भी थोड़े से परेशान है, रूल अलग है, ये रूल retail traders के लिए अच्छा है, margin rule बिल्कुल नहीं। तो दोस्तों SEBI को फिर से गुहार है, margin rule बंद कर दीजिए, कुछ ना कुछ लेवल पे बीच का रास्ता निकाल लीजिए, ना आपकी ना हमारी। 50% मार्जिन से शुरू करते हैं, फिर देखते हैं गाड़ी आगे कहाँ चलती है। लेकिन अभी के लिए दोस्तों ज़रूर बात ये समझनी चाहिए कि कुछ ना कुछ लेवल पे हर एंटिटी में थोड़ी सी दिक्कत ज़रूर है, कुछ ना कुछ कंसल्टेशन ज़रूर करनी चाहिए। ये कहने का मतलब बिल्कुल नहीं है कि T+2 की जगह T+1 नहीं करना चाहिए, लेकिन बात ज़रूर करनी चाहिए थी before making this move. Anyway, अभी के लिए दोस्तों बस इतना ही। होपफुली आप आइडिया समझ गए हैं क्या एग्जैक्टली हम कहना चाहते हैं। अगली वीडियो में जल्दी ही मिलेंगे। Thank you so much, take care, bye.